NewsClick में आपका स्वागत है। अभी हाल ही में शुक्रवार को लोकसभा में कांग्रेस प्रेसिडेंट राहुल गांधी ने सरकार भारतीय जनता पार्टी वाली सरकार पर आरोप लगाया कि राफेल हवाई जहाज के मामले में उन्होंने गड़बड़ी की है और वो हिंदुस्तान के लोगों से उस, उसकी जो, उसके जो दाम है उसके मुतल्लिक और रफ़ाइल का जो पुराना जो एग्रीमेंट था उसको रद्द करके एक नया एग्रीमेंट करने की जो प्रक्रिया है उसको लेके जो सवाल उठाए हैं उसके उसके लिए आज हमारे साथ हैं डी रघुनंदन। रघु रघु दिल्ली साइंस फोरम के साथ जुड़े हैं, लेकिन रक्षा विशेषज्ञ भी हैं और आज उनसे बात करेंगे रफ़ाइल मामले के इस घोटाला के संबंध में। रघु, आपका स्वागत है आज के इंटरव्यू के लिए। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि रफ़ाइल मामले में जो दाम को लेके जो मुद्दा संसद में उठा, जिसमें ये आरोप लगाया गया कि सरकार विपक्ष के साथ और जनता के साथ उसकी जो जानकारी है, एक मोटी जानकारी उसकी रकम के बारे में कि कितना खर्चा हुआ है पिछले डील के मुकाबले में, उसके बारे में वो कुछ कहने से हिचकिचा रही है और राष्ट्रीय सुरक्षा का दावा करके अपना दामन बचाने की कोशिश कर रही है। रघु, इसके संबंध में आपको क्या कहना है?
देखिए, इसमें तीन बातें मैं कहूँगा। पहला तो ये कि एक विवाद इस बात पे उठा था कि भारत और फ्रांस के बीच में एक ये जो समझौता हुआ है, इस टाइम पे नहीं पर 2008 में ही जब UPA की सरकार थी, एक कॉन्फिडेंशियलिटी क्लॉज, एक अग्रीमेंट ऐसा साइन हुआ था जिसमें कि जो डिटेल्स हैं इस समझौते के बारे में उनको गुप्त रखा जाएगा और ये इसका खुलासा नहीं किया जाएगा। और मेरे ख्याल से श्री राहुल गांधी ने इसमें थोड़ी सी गलती की, क्योंकि वो लोकसभा में इस बात को दोहराते रहे कि ऐसा समझौता नहीं है भारत और फ्रांस के बीच में। उनको ये कहना चाहिए था कि ऐसा समझौता तो है, पर इस समझौते में कहीं ये नहीं लिखा कि आप दाम का खुलासा नहीं करेंगे। उस समझौते में केवल ये लिखा है कि इसके अंदर, हवाई जहाज़ के अंदर हथियार क्या होंगे, इसमें रेडार क्या होगा, इस प्रकार के जो डिटेल हैं जो आपकी सुरक्षा में बाधा पहुंचाया जा सकता है, उनको गुप्त रखा जाएगा। और फ्रांस के राष्ट्रपति ने साफ कहा है कि बाकी चीज़ों के बारे में सरकार जो खुलासा करना चाहेगी विपक्ष के साथ या सदन में, उसके बारे में हम कुछ नहीं कहना चाहते, उन पे छूट है कि वो किस चीज़ पे खुलासा करें ना करें। तो मेरे ख्याल से लोकसभा में रक्षा मंत्री के द्वारा जो बात रखी गई थी कि ये एक कॉन्फिडेंशियलिटी क्लॉज है और उसके वजह से मैं इसके बारे में, दाम के बारे में कुछ नहीं कह सकती, ये गलत है। तो पहली बात तो मैं ये स्पष्टीकरण देना चाहूँगा। दूसरी बात, जो पहले खुलासा हो चुके हैं पूरी रकम के बारे में, ये तो पहले ही मालूम था और डील के दौरान या तुरंत बाद खुलासा भारत सरकार ने ही की थी कि अट्ठावन हज़ार करोड़ में छत्तीस विमान को खरीद रहे हैं। इससे आप हिसाब लगा सकते हैं कि तकरीबन 700 करोड़ के आसपास प्रति विमान
सोलह सौ।
के पे आ रहा है। सोलह सौ तो सब मिला के, पर उसमें से हथियार भी हैं, उसमें कई अधिक सर्विस करना, आ, क्योंकि आपने केवल 36 विमान खरीदे हैं उनसे, आप उसकी सर्विसिंग देश के अंदर ठीक से नहीं कर पाएंगे। तो अगले 10-15 साल के लिए सर्विसिंग है, स्पेयर्स हैं, ये सब भी दसॉल्ट देगी। तो उस वजह से दाम थोड़ा बढ़ेगा। पर जो बेसिक एयरक्राफ्ट है, हवाई जहाज़ केवल, तकरीबन UPA के टाइम पे जो अग्रीमेंट साइन हुआ था उसमें तकरीबन 500 कुछ करोड़ की लागत आती, जो अब 700 के आसपास करोड़ की लागत इसमें आ रही है। सीधा साधा तोलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि इस पे एग्जैक्ट डिटेल हमारे सामने नहीं है कि इसमें क्या शामिल हो, पर लग रहा है कि तकरीबन 200 करोड़ का फ़र्क है अब के और पहले में। अब थोड़ा 200 करोड़ के आसपास की ज़्यादा लागत केवल बेस प्राइस को लेके, एड ऑन्स अलग।
केवल बेस प्राइस, हाँ, एड ऑन्स अलग।
तीसरी बात यह है कि अगर जो हमारे देश ने ये, इस सरकार ने जो तय किया है कि हम केवल 36 जहाज़ खरीदेंगे, उससे ऑटोमेटिकली आपकी कीमत बढ़ती है। जैसे हम अभी कह रहे थे उसको सर्विस नहीं कर पाएंगे आप। अगर आपके पास 126 जहाज़ होते तो आपके लोग उसमें ट्रेनिंग ले लेते, वो जहाज़ों को सर्विस कर लेते, आपकी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स है वो उसको मैन्युफैक्चर भी करते देश के अंदर। अगर मैन्युफैक्चर कर सकते हो तो रिपेयर भी कर सकते हो। क्योंकि आपने केवल 36 खरीदे हैं, ये सब अब नामुमकिन हो गया है और आप उसी कंपनी पे निर्भर हैं कि वो मेंटेन भी करे, स्पेयर्स भी दे और आगे उसकी देखभाल भी करे।
तो निर्भरता बढ़ती है।
तो निर्भरता बढ़ती है और निर्भरता की वजह से दाम भी बढ़ता है।
और उसका एक दूसरा पक्ष ये है ऑफसेट वाला, जिसमें कि अगर मान लीजिए कि 36 भी खरीदे, बजाय एचएएल के पास जाने के ऑफसेट का एग्रीमेंट के लिए आप एक प्राइवेट पार्टी के पास गए जिसकी कि कोई ही एक्सपीरियंस नहीं है इस इस सेक्टर में, और जिसके खुद के कारोबार को लेकर और कर्ज को लेकर वो यही बताती है कि ये बहुत सक्षम कॉरपोरेट हाउस नहीं है।
देखिए, ये मुझे लगता है कि ये देश के साथ खिलवाड़ है। ऑफसेट क्लॉज जब रखा गया था उसका मकसद ये था कि हम इतना पैसा खर्च कर रहे हैं विदेश से लड़ाकू विमान या कोई भी हथियार खरीदने में, तो उतने खर्चे के तकरीबन 30 प्रतिशत छोटे डील्स में और 50 प्रतिशत बड़े डील्स में वो देश के अंदर खर्च हो। देश के अंदर कैसे खर्च होगा कि अगर आप जो खरीद रहे हो उसका कुछ हिस्सा देश के अंदर बने, तो कोई कंपनी देश में या सार्वजनिक क्षेत्र में या निजी क्षेत्र में वो देश के अंदर बने, मैन्युफैक्चर हो या असेंबली हो, तब खर्चा देश के अंदर होगा। दूसरा मकसद ये होगा कि अगर आपने देश के अंदर बनाया या असेंबली की, तो जो तकनीक आप केवल जहाज़ नहीं खरीद रहे, तो उसके साथ जुड़े हुए जो तकनीक हैं वो भी आते हैं हमारे देश के अंदर, हमारी जानकारी बढ़ती, हमारी तकनीकी क्षमता उसमें बढ़ेगी। ऑफसेट इसलिए किया जा रहा है। अब ये आपने 36 खरीदे ऑफ द शेल्फ, मतलब पेटी पैक्ड जो है वो रफाल एयरक्राफ्ट आपके देश में आएगा, पर कानून में लिखा हुआ है कि आप ऑफसेट करोगे, तो वो ऑफसेट कैसे दिखाएंगे? तो उन्होंने श्री अनिल अंबानी जी के कंपनी को एक कॉन्ट्रैक्ट दिया है, और अनिल अंबानी के कंपनी के पास हवाई जहाज़ को लेके कोई एक्सपीरियंस, अनुभव नहीं है।
कोई तजुर्बा नहीं है।
हवाई जहाज़ को छोड़िए, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में उनका कोई अनुभव नहीं है। और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में माना जाता है सबसे मुश्किल और टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड काम होता है हवाई जहाज़ का काम, पर उनको अट्ठावन हज़ार करोड़ में से कम से कम आधा तो यहाँ पे खर्च होगा, यानी कि सत्ताईस हज़ार करोड़ तो खर्च होना ही है जो अनिल अंबानी के कंपनी के पास जाएगा। और वो किस चीज़ में लगाएंगे? दसॉल्ट कंपनी कुछ एग्जीक्यूटिव जेट्स, यानी निजी कंपनियों के जो जेट होते हैं जिसमें 10-12 लोग सफ़र करते हैं, एग्जीक्यूटिव जेट्स, वो छोटी सी जहाज़ है, उसके कुछ पुर्जे ये बनाएंगे।
एग्जीक्यूटिव जेट,
तो इसका रफाल के साथ कोई संबंध नहीं है, ना कोई तकनीक आपके पास आ रहा है, उसकी कोई टेक्नोलॉजी नहीं आ रही है।
तो लड़ाकू विमान का कोई
ये केवल एक पैसे का सौदा है, और पैसे का सौदा एक ऐसे व्यक्ति के पास या उनकी कंपनी के पास जा रहा है जिनका कोई अनुभव नहीं है। मुझे लगता है ये देश अपने आप समझ जाएगा ये किस प्रकार का सौदा है।
रघु, एक चीज़ बताइए कि प्राइस दाम को लेकर ऑफसेट जिस तरीके से एक पुरानी डील को रद्द किया, जिसमें कि आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिहाज से ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी का प्रावधान था, वहाँ से शिफ्ट होकर आप 36 पर आए और उसमें दाम और ऑफसेट को लेकर बहुत सारी गड़बड़ियाँ हैं। लेकिन एक जो चीज़ है जिसको कि लेकर सवाल बार बार उठता है कि जब medium range multi role aircraft की कल्पना की गई थी और एयरफोर्स की तरफ से, तो उसके पीछे कुछ कोई वजह थी जिसको लेकर उसको चुना गया था और उसके उस उसी के तहत वो पूरा सिलेक्शन प्रोसेस फॉलो किया गया। उसको नज़र में रखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे कि आज जो करने जा रहे हैं, जब पूरा खोल दिया है तो इसका मतलब क्या हुआ?
दोबारा मैं उसी लफ्ज़ का इस्तेमाल करूँगा कि ये देश के साथ और हमारे देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ है। Medium multi role combat aircraft बहुत सोच समझ के एक ऑर्डर रखा गया था भारत के वायुसेना के ज़रिए। सामरिक दृष्टि को रखते हुए कि हमारे देश के वायुसेना को क्या चाहिए, आज नहीं, आज से 10 साल के बाद क्या चाहिए, उसको नज़र में रखते हुए एक ऑर्डर प्लेस किया था कि हमें इस प्रकार का विमान चाहिए। आपको याद होगा कि शुरू में ये डील था मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, उसके बाद सोच समझ के इसको बदला गया था और कहा था कि ये medium multi role combat aircraft होगा, यानी कि वजन में थोड़ा भारी, एक इंजन का नहीं दो इंजन का विमान होगा, जिसमें तेज़ी ज़्यादा होगी, लंबाई सफ़र करने का ज़्यादा होगा और हथियार को लेने की क्षमता, वज़न वो भी बड़ा होगा। तो ये सोच समझ के किया था। और वायुसेना ने कहा था हमें 126 जहाज़ चाहिए और 126 जहाज़ का ऑर्डर इस लिहाज से बताया गया था कि 18 जहाज़ हम वैसे का वैसा ख़रीदेंगे और बाकी Hindustan aeronautics limited HAL Bangalore में, जो भारत का सबसे अनुभवी कंपनी है हवाई जहाज़ के मैन्युफैक्चर में, वो करेंगे। यकायक NDA सरकार ने ये फैसला लिया कि हम 126 नहीं 36 खरीदेंगे और वो भी पूरा पेटी पैक्ट खरीदेंगे। क्यों, किस लिहाज से, कौन सी सामरिक दृष्टि से, क्या लॉजिक था आपका तय करने को जब आपकी वायुसेना जो इसको इस्तेमाल करेगी, आपके सुरक्षा के विशेषज्ञ जिन्होंने तय किया था कि 126 चाहिए, आपने किस लिहाज से यह तय किया था कि हम 36 करेंगे? इसका आज तक भारत सरकार की तरफ से, प्रधानमंत्री की तरफ से, रक्षा मंत्री की तरफ से कोई स्पष्टीकरण आज तक नहीं मिला।
और नया टेंडर,
अच्छा, और ये सब होने के बाद 126 लेते तो हवाई जहाज़ को आपके पास होती, आप क्षमता उसकी बढ़ाते, बनाने का रिवाज आप शुरू करते एच ए एल के साथ, तब आपको उसकी जानकारी भी मिलती। अब आपने 36 खरीद लिया पेटी पैक्ट। अब ये सब करने के बाद फिर दोबारा से पलटा खा के सरकार ने कहा अब दोबारा से टेंडर निकालेंगे, और वही छः जहाज़ जो पहले M R C A deal में चुने गए थे, तीन उनमें से हटा दिए गए थे क्योंकि वो मीडियम नहीं थे, हमें मीडियम रेंज चाहिए थे, पर वो लाइट वाले भी इसमें शामिल हैं, वही तीन जो मीडियम हैं वो भी इसमें शामिल हैं। भारत के वायुसेना ने तीन साल तक जो तीन एयरक्राफ्ट थे उनके डिटेल्ड ट्रायल्स उड़ा के, हथियार चला के, हमारे देश के तटीय इलाके, पहाड़ी इलाके, हर जगह पे उसको टेस्ट करके फाइनली तीन साल के टेस्टिंग के बाद रफाल को चुना था। अब ये नया आप टेंडर निकालोगे, इसमें नई बात क्या आएगी? जब आपने सब तय कर लिया, फील्ड टेस्ट भी कर लिए, तो अब नई बात क्या निकलेगी इसमें?
लेकिन दोबारा करना पड़ेगा सारे ये टेस्ट, क्योंकि सरकार की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये सब अब करने की ज़रूरत नहीं बचेगी और जल्दी ये सौदा हो जाएगा।
अब दोबारा करना पड़ेगा ये सब। और देखिए, आप, आप कुछ भी कर लो, आपके डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर ऐसे लिखे गए हैं, आपने अगर टेंडर निकाला तो इसका मतलब सबको पूरा मौका देना पड़ेगा, नहीं तो रफाल के साथ जो यूरोपियन यूरो टाइफून है वो कहेगा भाई आपने हमें बराबर मौका नहीं दिया, हमारे भी एयरक्राफ्ट ट्राई करो, तो ट्रायल तो आपको करना ही पड़ेगा। दो तीन साल आप उसमें लगाओगे,
और यहाँ अमेरिकन्स भी अब हैं।
और वो अब अमेरिकन्स भी हैं, और उसको ख़त्म करके तीन साल के ट्रायल के बाद फिर आप दाम पे नेगोशिएशन करोगे, तो इसमें वैसे ही पाँच साल लगने हैं।
हिंदुस्तान के वायुसेना ने 10 साल पहले कहा था कि हमारी वायुसेना में जितने स्क्वाड्रन होने चाहिए, बयालीस का अनुमान लगाया था, वो गिर गिर के 20 के नीचे गिरने की का डर है, इसीलिए जल्द से जल्द जितने और हम स्क्वाड्रन बनाएं उतना अच्छा है। इसी लिहाज से 126 को ऑर्डर किया था, अब 126 रह गए, 36 रह गए। अब आप दोबारा शुरू करोगे पर ये पाँच साल और लगेंगे आपको इंडक्ट करने में, तब तक दाम भी बढ़ेगा इसमें। तो मुझे लगता है ये पूरा पता है, एक तरफ से हंसना चाहिए पर मामला इतना गंभीर है कि इसमें रोना ही पड़ता है।
बहुत बहुत धन्यवाद रघु आज के इंटरव्यू के लिए। रफ़ाएल का जो मामला है और रफ़ाल का जो घोटाला है, ये चाहे कॉरपोरेट हाउसेस की सुर्खियों में रहे न रहे, लेकिन ये मुद्दा जीवंत है और बराबर हम लोगों का मानना है ये चालू रहेगा। लिहाजा इस मुतल्लिक हमारी और भी बातचीत होगी। आज के लिए इतना ही। अगर दर्शकों को कुछ कहना है तो ज़रूर हमसे लिखें।